अभी हमारे उपस्थित है उसके गांव थाना क्षेत्र के साखे गांव में है और यहाँ पे चाचा हमारे सामने हैं और ये जो है एक अ, मछली पालन का व्यवसाय कर रहे थे और कुछ दिन पहले जो है दो तीन दिन पहले इनके पोखर में जो है कुछ जहरीली पदार्थ डाल दिया गया, जिसका लेकर के जो है आपके स्क्रीन पर चल रहा होगा, जिसको लेकर के बताया जा रहा है कि लाखों की मछली जो थी ऊपर में तैरने लगी और जो है बहुत सारी मछलियाँ जो है मर गई। मरने के बाद जो है लगातार जो है ये आ, शासन प्रशासन के पास जा रहे हैं और गुहार लगा रहे हैं कि जिसको जो इसके अंदर जहर डाला है, जिसके लेकर के जो है मछली मर गई है, उसके ऊपर कुछ कार्रवाई हो। लेकिन बताया जा रहा है कि कानून में इसका कोई प्रावधान नहीं है, बड़ा बाबू के तरफ से बताया गया है, जैसा इनका कहना है, मैं नहीं कह रहा हूँ, इनका जैसा आरोप है, जैसा इनको बताया गया है। तो चलिए हम आए हैं यहाँ पे, इनसे जानने का प्रयास करेंगे कि उस दिन क्या हुआ था और आखिर इनसे जो है शासन प्रशासन क्या कुछ कह रहा है।
प्रशासन हमारे से यही कहा।
क्या नाम पड़ी तार?
मोहम्मद शमीम।
मोहम्मद समी कितना दिन से मछली पालन करला?
ये लगभग दस पंद्रह साल से।
दस पंद्रह साल से किंग का भइल वो दिन?
जी। वो वो सुबह में जो है मैं उठा लेटरिन जा रहा था, मैं देखा कि मछलियाँ जो है तड़प रही है। उसके पास मैं दवा रखा था, वो दवा ला कर तुरंत डाले कि कंट्रोल हो जाए। उसके बाद में कंट्रोल नहीं हुआ तो गांव के मारे बहुत हेल्प किए मेरे को। आ, वो लोग क्या किए कि केला काट के ला के डाले। उसके बाद में जब नहीं कंट्रोल हुआ तो फिर जहाँ बच्चा लाते हैं वहाँ फ़ोन किया गया, तो वो लोग बताए कि जितना जल्दी हो कम से कम चालीस पचास किलो जो फिटकरी डाली इसके अंदर जल्दी डालिए, आप पानी चलाइए कि जाके कंट्रोल हो। तो कंट्रोल हुआ क्या, ऊपर तो नहीं आई।
कितना समय लग गया जब से मछली के अंदर जो है आपके पोखरे के अंदर जो है जहर डाला गया था, उससे लेकर के जब तक आपने कंट्रोल किया उस समय तक आपकी कितनी मछली जो है मर चुकी थी?
लगभग उस टाइम तो बहुत मछली बैठ गई, उसके बाद बैठ गई नीचे। सुबह में निकाल निकाल के कम से कम एक डेढ़ क्विंटल तक बाहर फेंके।
डेढ़ क्विंटल मछली?
हाँ।
कौन कौन सा मछली?
सब रोह था, कतला था, नैनी था, विकेट था, ग्रास था, कमल था, ये सब पूरा मिक्सचर था।
हम्म।
उठा उठा के सब फेंके। जो है अभी भी एक आध पीस डेली दो चार दस निकल ही रही है नीचे से ज़मीनों से। आ, अब जो है पानी का जो स्थल चालू नहीं है, मछली के दिखाई नहीं तर दे रहा है। जाल अभी हम डालते हैं, मछली अगर हो भी तो बीमार होगी, तो उसको हम निकालें तो तुरंत वो भी मर जाएगी।
हम्म। हम्म।
चेक करें तो इसके लिए जाल हम लोग नहीं डाल रहे हैं। आ, चेक करें कि है कि नहीं है। बस सबसे बहुत बहुत ल, कम से कम हाँ, वो मान लीजिए किसी तरीके से तो पब्लिक यहाँ से बहुत फेंका गया, बहुत निकाल के फेंका गया।
लेकिन उस दिन जो है कितना मतलब अब बोलेंगे तो लाखों की मछली जो है मर मर चुकी थी। हम्म।
आ, अब उस रोज़ जो है कम से कम डेढ़ दो क्विंटल निकाल के दूसरे दिन बाहर किए, सब हलाया गया, कुत्ता खाए सब।
हम्म।
हलाकने के बाद में हम जो है
तो आखिर आखिर ऐसा क्या वजह हो गया कि आपके पोखर में जो है जहर डाल दिया गया? ऐसा क्या वजह हो?
वो वो उन लोगों का ये था कि पहले से इसमें वो हाँ हमारे ना हमारे ही गांव के हैं।
कौन था आखिर, कौन आदमी था वो? आप ही के गांव का है, दूसरे जगह का? हम्म।
वो लोग मार रहे थे बंसी से।
हम्म।
और उसके बाद में मैं हाँ तो मैं उन लोगों को डांटा समझाया कि ये गलत बात है, ये सब नहीं करना चाहिए, किसी का भी संपत्ति पर नहीं करना चाहिए।
आपके पोखर में? हम्म।
तो उन लोगों को ख़राब लगा। ख़राब लगने के बाद में मेरे से बोले कि नहीं आप में दो दिन मारा गया, बाकी दिन जो है नथु में मारे हैं।
हम्म।
तो वो सकार लिए, सकारने के बाद मैं समझा दिया। समझाने के बाद में ये जो धमकी देने लगे आ कि धमकी दे रहे थे कि अब क्या अभी कुछ हुआ है, इसके बाद देखिए क्या होता है।
क्या धमकी दे? हम्म।
तो उसी धमकी पर रात में डेली बारह बजे, एक बजे, दो बजे रात में ये लोगों का आना जाना दोनों जो है लफुए हैं, आ, जो है आते हैं जाते थे।
हम्म।
तो मैं क्या क्यों क्या ज़रूरत है डांटने का कि क्यों इस टाइम घूम रहे हो।
हम्म। हम्म।
मैं नहीं बोला, मैं हर दिन की बात थी। अच्छा अब जो है धमकी दे रहे हैं कि आ, केस नहीं, अगर केस हो जाएगा तो आपको गोली मार देंगे हम लोग।
हम्म।
अब धमकी ये लोग दे रहे हैं।
हम्म।
हाँ अब मान लीजिए प्रशासन
कौन है आखिर, कौन है कि आपको गोली मारने का धमकी दे रहे हैं, आपके पोखर में ये डाल रहे हैं और कुछ कार्रवाई नहीं हो रहा, कौन है आखिर?
वो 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 हमारे मोहम्मडने हैं दो।
क्या नाम है, नाम बताना चाहेंगे?
उन नाम हाँ बता दें, एक तैयब है, एक और लड़का का उसका अलाउद्दीन का लड़का है, उसका नाम थोड़ा मेरे को मिस्टेक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
यही दोनों थे।
वही दो आदमी थे।
हाँ
उनके घर के गार्जियन को ये सब पता है?
सब पता हो गया है।
सब पता है, कुछ नहीं कर रहे हैं।
हाँ नहीं वो लोग कुछ नहीं बोल रहे हैं, जो करना है वो करें।
हम्म। अच्छा, एफ आई आर वगैरह किए हैं? एफ आई आर इसके लिए जो प्रावधान है सरकारी, जो इसमें बहुत सारे आ, बताएंगे कि मछली पालन को लेकर के जो है सरकार मदद भी करती है, तो आपको कुछ मदद मिला है?
हाँ करती है। नहीं मिला है, अपने पैसे से अपने से ये इसी रोजगार नहीं, अपने ही अपने पैसे खर्चा लगा कर पालते हैं।
एक भी पैसा नहीं मिला?
आप, आप ये सब करते हैं अपने बाल बच्चों के लिए।
हम्म।
और ये नहीं है कि हमारा कोई सर
तो जब हुआ था तब पुलिस प्रशासन को आपने बताया था कि पुलिस प्रशासन यहाँ पे आई थी?
हाँ आई थी, आई देख कर गई।
हम्म। हम्म।
अब पता ना क्या बात किए बड़ा बाबू से, बात करके उसके बाद में बोले कि ठीक है।
किससे बात की?
वो, वो छोटा बाबू किए,
किससे बात की?
वो बड़ा बाबू से बात किए तो पता हाँ आपस में बात किए।
हम्म। आपस में वो लोग बात
उसके बाद ये गए।
हम्म।
शाम के टाइम में मैं कई रोज़ दौड़ा, मान लीजिए छब्बीस को भी शाम को गया, फिर सत्ताईस को भी गया, अट्ठाईस को भी गया, कल उनतीस था, कल भी गया।
हम्म।
आ, कोई सुनवाई नहीं हो रहा है।
कोई सुनवाई नहीं हो रहा है।
नहीं।
ये तो हम लोग सुने हैं, बचपन से सुनते आ रहे हैं कि मुर्गी किसी को मार देंगे, किसी के मुर्गी को मार देते हैं, किसी के खसी बकरी को मार देते हैं, तो बहुत बड़ा बड़ा केस हो जाता है। तो मछली के लिए केस नहीं
तो ये, ये बोल रहे हैं कि ए, कोई इसका निदान ही नहीं है, मर जाने देते, पूरा मर जाती, उसके बाद पानी जांच होता। तो मान लीजिए कि गांव में आग लग जाए एक घर में, तो आग न बुझाया जाए, पूरे गांव को जल जाने दे, दिया जाएगा।
तो अब आप जब जब इसके अंदर जहर डाला हुआ था तो आप काहे नहीं बुला दिए कि उसी समय आके जांच कर लेते। अब मरने का इंतजार करेंगे, हमको कोई मार देगा तो हम दवा करवाएंगे कि मरने का इंतजार करेंगे कि मर जाएंगे तब एफआईआर होगा, तब जाके आगे काम होगा।
हाँ, तो, तो वही बोल रहे थे। हाँ तो अब बताइए कि ना उनकी का यही है।
जब तक आदमी नहीं मरता है तब तक एफआईआर नहीं होगा। इस हिसाब से उनका कहना यही है।
तो हम बहुत प्रयास किए कि सर लिख के जो लिख कर भेजना है भेजिए, हम आगे चल के संभालेंगे।
हम्म,
अब वीडियो की ये है मोबाइल में, न्यूज़ वाले भी आए, न्यूज़ भी ये कर दिए, न्यूज़ पर डाल दिए, कोई उसका असर नहीं हुआ।
हम्म।
हाँ वो लोग
आप देख सकते हैं हमेशा जो है बताया जाता है कि सरकार जो है लोगों को रोज़गार देने के लिए आगे ये कदम उठा रही है, ये कदम उठा रही है, लेकिन ये अपने पैसा से जो है अपने पोखर में मछली ला के डाले थे और मछली डालने के बाद आप देख रहे होंगे कि लोगों को इतना जलन हो जाता है कि जलन होने के बाद कहते हैं कि हम तो कुछ नहीं कर रहे, हम तो बेरोजगार बैठे हैं, लेकिन बगल वाले लोग जो है गांव के लोग कैसे कमा रहे हैं। तो ला करके जो है आए दिन देखते होंगे कि ला करके पोखरे में डाल दिया जाता है या तो जहर ला के डाल दिया जाता है और जहर डालने के बाद जो है मछली मर जाती है और मरने के बाद जब शासन प्रशासन के पास जाया जाता है तो कहते हैं कि हमारे पास कोई कानून नहीं है, जब तक मछली मर नहीं जाती आपने बचा कैसे लिया। दो क्विंटल मछली जो मर गई उसका कोई हिसाब किताब नहीं है, लेकिन अगर एक भी मछली जिंदा हो जाएगी तो उसका कहीं हिसाब किताब नहीं होगा कि आपने एक मछली को बचा कैसे लिया। सारे के सारे जब मछली मर जाएगी तब आपको आना चाहिए था और हमसे कानूनी सलाह लेना चाहिए था। बहुत सारे लोग दावा करते हैं गोपालगंज जिले के अंदर कि हम मछली पालन को बढ़ावा दे रहे हैं और वो लोग भी आए थे कि नहीं आए थे पता नहीं कि भाई इनकी मछली कैसे मरी है, कि जांच होगा नहीं होगा उसका भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो कोई आए थे, कोई आए थे कि यहाँ पे जांच वगैरह होगा कि आपकी मछली कैसे मरी है, आप कैसे लाए हैं, कैसे ये किए हैं?
नहीं, ये कोई नहीं, बस आके वो बस घूम के चले गए, देख के अपना बात कर लिए।
जो मछली पालन वगैरह करते हैं उसके डिपार्टमेंट से आए थे कि थाना से आए थे?
थाना से आए थे वो लोग। कहाँ तो प्राइवेट में खरीदते हैं बच्चा, महंगा बच्चा लाते हैं, ला कर डालते हैं हम।
हम्म, अब थाना में बड़ा बाबू कार्रवाई नहीं करेंगे तो क्या करेंगे?
हम ना करेंगे तो हम आगे बढ़ेंगे, कोई तो निदान होगा। मत्स्य विभाग जाएंगे और उसके बाद में हम एसपी के यहाँ जाएंगे, डीएम के यहाँ जाएंगे कि हम लोग गरीब।
हम्म, हम्म, लेकिन मछली पालेंगे
हाँ, मछली तो पालन करना ही है। जो मतलब
तो तो बाद में बार बार आदमी इसमें डाल देगा, अभी डाला है तो अभी तो यह है नहीं, फिर आके डाल देगा तो अब क्या करेंगे?
अब क्या करेंगे, इंश्योरेंस जो है अब नहीं कराए थे, कराएंगे।
हम्म, लेकिन आगे जाएंगे, कार्रवाई करेंगे।
हाँ हमको पा हाँ कार्रवाई हम करेंगे, आगे बढ़े।
आप देख सकते हैं कि चाचा जो है लगातार जो कह रहे हैं कि हम तो मछली पालन करेंगे ही, पेट पालना है तो मछली तो पालन करना ही पड़ेगा।
कहाँ बच्चा हमारे कहाँ से खाएंगे?
हम्म,
यही रोज़गार है, ये ज़मीन है, अपना ज़मीन ज़्यादा नहीं है तो इसी में अपना रोज़गार करेंगे। बेकार हम कहाँ जाएंगे, किसके दरवाजे पर जाएंगे?
हम्म,
वही है अपना पूरा दिन काटते हैं, घास उस काटते हैं, जो होता है खरीद बरान खरीदते हैं, वही डालते हैं खाने के लिए।
हम्म, हम्म।
हाँ।
चलिए, तो आप देख सकते हैं कि इनका कहना है कि हमारा जो पालन पोषण बच्चे लोग का होता है इसी से कमाते हैं, इसी से करेंगे और इससे करके जो है दो रुपया कमाएंगे। लेकिन बताया जा रहा है कि सरकार का जो भी कानून है उस कानून में इसका कोई प्रावधान नहीं है। प्रावधान देखेंगे तो हर चीज़ के लिए आईपीसी धारा बनी हुई है और आईपीसी धारा में जब आप जाकर चेक करेंगे तो बहुत सारे धाराएं जो है, जैसा कि आपको पता होगा, एक मुर्गी को भी आपको जहर डाल करके खिला देते हैं और मुर्गी मर जाती है तो भी जो है आपके ऊपर केस हो जाता है और उसके लिए दस साल का सज़ा हो सकता है। अगर आप भी किसी आदमी के खाने में अगर जहर मिला देते हैं, अगर उस आदमी की मौत हो जाती है तो भी उसके लिए जो है दस दस साल की सज़ा है। लेकिन यहाँ पे बताया जा रहा है इनको कि इस इसके लिए जो है मछली कुछ ज़िंदा बच गई है, इसके लिए जो है सरकार के पास कोई प्रावधान नहीं है, कोई आईपीसी धारा नहीं है। अब ये बोल रहे हैं कि हम जाएंगे एसपी साहब के पास और डीएम साहब के पास भी जाएंगे और जो मछली पालन के लिए जो आ, मतलब बताया जाता है कि आप लोग उद्योग लगाइए, उद्योग आ, जो होता है उसको लगाइए, मछली पालन कीजिए, मुर्गी पालन कीजिए, गाय पालन कीजिए, या तो आप भैंस का जो पालन होता है उसको पालिए और जो है अपने आ, रोजी रोटी में आप ध्यान दीजिए। अगर इस तरह की घटनाएं जो आए दिन अगर होगी तो लोग बिहार में कैसे अपने बिजनेस को बढ़ाएंगे। एक एक छोटा छोटा बिजनेस होता है, बाज़ार में होता है तो उसको लूट लिया जाता है। अगर ये खेतों में अकेले करते हैं तो इनके अंदर जहर दे करके मार दिया जाता है। खैर, आपका क्या सोचना है, आप इसको लेकर के क्या सोचते हैं, आपकी जो भी प्रतिक्रिया होगी आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।